अभी पिछले कुछ दिनों से BHARAT में एक अजीब सा, मतलब एक तो पॉलिटिकल सिनेरियो चल रहा है और साउथ से एक आवाज़ ऐसी उठ के आ रही है जो एक कम्युनल सिनेरियो क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। सिनेरियो ये है कि कुछ दिसंबर से अचानक से लड़कियों को लगा कि हम हिजाब पहन के, अब हिजाब के साथ साथ बुर्का पहन के सब चीज़ें पूरा एक इस्लामिक अटायर में हम, पूरे रिलीजियस अटायर में हम क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं झटके से। उससे पहले कभी नहीं लगा, मतलब उससे पहले भी एक आध बार इंसिडेंट्स आए लेकिन कभी इतना प्रैक्टिस में हुआ नहीं। इंस्टीट्यूशन का एक ड्रेस कोड होता है, वो चीज़ें आप मान्य करके ही एडमिशन लेते हैं। झटके से आपके मन में कुछ भी आएगा आप पहन के नहीं जा सकते। एक टीवी डिबेट में सही कहा था किसी ने कि अगर कोई लड़की मॉडलिंग में है और वो चाहे कि मैं बिकनी पहन के आ जाऊँ तो वो भी अलाउ नहीं किया जाएगा। कोई व्यक्ति किसी अलग प्रोफेशन में है, वो चाहे वो पहन के आ जाए, तो हर चीज़ का सम्मान करते हुए नहीं देखा जा सकता। सबको एक इक्वल, एक तराजू में तोला जा रहा है कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जात पात सबके लिए एक ड्रेस कोड है, उसको मानने में क्या दिक्कत है। अब एक कुछ बहुत सारे टेक्निकल टर्म्स आ रहे हैं, constitution, legality, freedom of religion, freedom of practising religion, liberty, पता नहीं क्या क्या, वुमेन राइट्स, सब कुछ सब टूट पड़े हैं। और ये बात आ रही है कि BHARAT में, सेकुलर INDIA में, क्विंट वालों ने तो बिल्कुल ऐसे छापा कि सेकुलर INDIA में क्या हो रहा है कि हिजाब पहनने नहीं दिया जा रहा, पता नहीं क्या क्या तमाम चीज़। जबकि हिजाब एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा नहीं है इस्लाम का, ये प्री इस्लामिक चीज़ है जो अरब वर्ल्ड में होती आई है, अपने आप को वहाँ के कल्चर और इन्वायरमेंटल चीज़ों से बचाने के लिए। वहाँ पे वहाँ का मौसम ऐसा है, वहाँ के धूल, वहाँ तमाम चीज़ें कि मर्द भी ये सारे बड़े बड़े पहनावे पहनते हैं सर बचाने के लिए और शरीर बचाने के लिए, जो कि आज तक चला आ रहा है। और लेकिन बाकी सारे बहुत बड़े बड़े देशों ने इस चीज़ को बैन करने की पूरी कोशिश की है। मैं आपको आर्टिकल दिखाना चाहूँगा एक एक करके कि वो कौन कौन से देश हैं, वो कौन कौन सी जगह हैं जहाँ जिनका क्या डिसीजन है हिजाब, बुर्का और तमाम चीज़ों को लेके, मुस्लिम अटायर, मुस्लिम वुमेन के अटायर को लेके, और क्या क्या कारण है। आप एक एक करके देखते जाइए और समझते जाइए क्या है ये सब। और ये समझने की कोशिश करिए कि यहाँ पर INDIA में इसको पॉलिटिकल क्यों बनाया जा रहा है, इसको रिलीजियस एंगल दिया ही क्यों जा रहा है, इसको कम्युनल एंगल दिया ही क्यों जा रहा है। अब एक तरह की ये कहने का कि भैया फ्रीडम ऑफ रिलीजन वो है, प्रैक्टिस नहीं कर सकते। एक तरह की ये कहा जा रहा है कि वुमेन्स को दबाया जा रहा है BHARAT में। एक तरफ ये एक ओवैसी का ये कहना कि BHARAT में एक दिन हिजाब पहनने वाली लड़की प्राइम मिनिस्टर बनेगी। अगर वो ये टर्म यूज़ करते कि एक दिन मुस्लिम महिला प्राइम मिनिस्टर बनेगी, आप इस बात पे तो कॉन्फिडेंस नहीं शो कर सकते कि मुस्लिम महिलाओं को मस्जिद जाने के लिए पूरी परमिशन होनी चाहिए, हर मस्जिद में जा सकती हैं। आप उनके लिए सेपरेट मस्जिद क्यों कर रहे हो? हर मस्जिद में जा सकती हैं, इसके लिए तो आप पक्षधर नहीं हो। आप ये कहते हो कि उनको क्या पहनना चाहिए ये उनको अलाउड है बाई चॉइस, लेकिन जहाँ कोई मुस्लिम लड़की बुर्के के अगेंस्ट चली जाती है, हिजाब के अगेंस्ट चली जाती है, तो बहुत सारे ऐसे ग्रुप खड़े हो जाते हैं सर कलम करने के लिए। ऐसा क्यों? तब उनकी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कहाँ चला गया, लिबर्टी कहाँ चली गई, रिलीजन की प्रैक्टिस कहाँ चली गई?
अब या तो आप इसको कंपल्शन की तरह बोलो कि कंपलसरी है पहनो, तो बाई चॉइस तो हुआ नहीं अगर इस्लाम में कंपल्शन है तो। और जो लोग ये कह रहे हैं कि सेकुलर कंट्री में रोक टोक वगैरह वगैरह, तो सेकुलर कंट्री में एक पर्टिकुलर रिलीजन की प्रैक्टिसेस को इतना तूल दिया ही क्यों जा रहा है जब किसी और को नहीं दिया जा रहा? तो क्या किसी और रिलीजन के व्यक्ति ने इतना ड्रामा किया है कि मुझे मेरा अटायर पहनने दिया जाए वरना प्रोटेस्ट हो जाएगा, तमाम मतलब मैं अनसिक्योर हूँ वगैरह वगैरह वगैरह, हमारे राइट्स बेकार हो जा रहे हैं, हमें प्रैक्टिस नहीं करने दिया जा रहा है। कहीं ये सब करते हुए देखा है? नहीं देखा होगा आपने। तो इन्हीं को इतना ट्रीटमेंट क्यों दिया जा रहा है? तो BHARAT में बुरखा बैन को, hijab ban को इतनी इम्पोर्टेंस क्यों दी जा रही है अगर बाकी दुनिया के बहुत बड़े बड़े देशों में और इस्लामिक कंट्रीज़ में इन सब चीज़ों पर बैन लगी है? तो ये सारा प्रोपेगेंडा यहीं क्यों हो रहा है? अगर आपको इंस्टीट्यूशन से प्रॉब्लम है बदल दो। अगर आपको लग रहा है कि सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में मुझे कहीं बुरखा और हिजाब नहीं पहनने दिया जाएगा, मदरसे में चले जाओ। अगर आपको लगता है कि मदरसे से निकल के अगर आप अच्छे इंसान बन पाओगे, अच्छी जॉब मिल पाएगी, क्वालिफाइड रहोगे तो चले जाओ। और अगर ऐसा नहीं है तो मदरसे को सुधारने की ज़रूरत है। आप थोड़ा ध्यान से सोचिए, इसको पॉलिटिसाइज़ किया जा रहा है क्योंकि चुनाव आ चुके हैं, क्योंकि यूपी में मुसलमानों की आबादी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि HINDU मुस्लिम करने की कोशिश ये लोग करेंगे ही करेंगे, जाहिर सी बात है। क्योंकि एक आर्टिकल के अनुसार एक केरला के एक जर्नलिस्ट ने ये इनडायरेक्टली लीक कर दिया था कि सऊदी के देशों से, वहाँ की एक यूनिवर्सिटी से पैसा आ रहा है INDIA के आ, साउथ के स्टेट्स को इस्लामीकरण करने के लिए, यहाँ के ड्रेस कोड को मुस्लिम वुमन को फोर्सफुली ये करने के लिए कि यहाँ के इस्लामिक ड्रेस कोड में आ जाएं वो लोग, तमाम चीज़ें। तो ये तब हो रहा था और अब नज़र आ रहा है। तो आप थोड़ा लिंक करने की कोशिश करेंगे तो आप धीरे धीरे समझ में आ जाएगा कि ये कोई नेचुरल प्रोटेस्ट नहीं है, ये man made protest है, ये इंटेंशनल प्रोटेस्ट है। और INDIA की डेमोक्रेसी, यूनिटी, इक्वालिटी, कॉन्स्टिट्यूशन, जो भी इकोनॉमी, फ़र्क पड़ता है इकोनॉमी पे इन सारे प्रोटेस्ट को, क्योंकि छवि ख़राब होती है तो इन्वेस्टमेंट कम आती है। तो इन सब चीज़ों को ख़राब करने के लिए आपको समझ में आया कि मैं क्या कहना चाहता हूँ तो इस वीडियो को शेयर करिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।